Hello and welcome to our YouTube preparation channel Rubel Sir Academy, a complete solution for competitive exam. So आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करना क्योंकि इस चैनल में english grammar का फुल कोर्स मिलेगा। दूसरा जो जनरल नॉलेज का जैसे टॉपिक है, जैसे इंडियन पॉलिटी, ये एक सब्जेक्ट है, उसके अंदर बहुत सारे टॉपिक्स है, वो भी मैं पढ़ाऊँगा। उसके बाद हिस्ट्री हो या दूसरे जो जो जैसे इंडियन इकोनॉमी हो, वर्ल्ड जियोग्राफी हो, ये सब कुछ मैं पढ़ाऊँगा। सो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, देखना आप सबको अच्छे से समझ आएगा। जैसे मैं कैसे पढ़ाता हूँ, आप सबको मेरा पढ़ाई का तरीका आप सबको अच्छा लगेगा। अगर अच्छा नहीं लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं तरीका बदल सकता हूँ क्योंकि स्टूडेंट का फीडबैक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो आज हम लोग करेंगे english grammar. English grammar का हम लोग करेक्ट टेंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे और इसमें रूल भी आप सबको पता चल जाएगा कैसे मतलब ये हुआ। उसके बाद मैं इन डिटेल में बोलूँगा ये रूल कब कैसे लगता है, जैसे सब्जेक्ट प्लस उसके बाद जो ऑक्सिलरी वर्ब, उसके बाद वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट, ये हर टेंस पे ये बदलेगा। सो ये चेंजेस मैं आप सबको इन डिटेल बताऊंगा और आप सब करेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस के थ्रू। सो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। सो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, यानी question number one, the fire dash the huts before the fire brigade came. So option A had burned, option B will burn, option C has burned, option D burns. So कौन सा करेक्ट होगा? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी हैड बर्न्ड। ध्यान रखना, मैंने जो मेरे टेंस का जो वीडियो बनाया उसमें मैंने बोला था जैसे किसी भी सेंटेंस पे अगर बिफोर और आफ्टर ये रहे और ये अगर पास्ट टेंस मतलब जैसे अभी हुआ, जैसे the fire dash the hut before the fire brigade came. So इधर हम लोगों को पता चल गया कि ये पास्ट टेंस का सेंटेंस है। सो ऐसा सेंटेंस में अगर बिफोर और आफ्टर रहे तो आप लोग समझ जाना ये पास्ट परफेक्ट टेंस है, ध्यान रखना। सो इसमें और एक तरीका है, जैसे इसमें दो सेंटेंस इसको कनेक्ट किया बिफोर ने, ध्यान रखना एक सेंटेंस अगर पास्ट इंडिफिनिट या सिंपल पास्ट हो तो दूसरा सेंटेंस पास्ट परफेक्ट टेंस होता है। सो देखिए हम लोग इधर तो फर्स्ट में डैश दे दिया, लास्ट का जो सेंटेंस है वो कौन सा सेंटेंस है, देखिए the fire brigade came. So ये पास्ट इंडिफिनिट है तो पहला वाला पास्ट परफेक्ट टेंस होगा। सो कौन सा करेक्ट है पास्ट परफेक्ट टेंस का जो रूल है, जो सेंटेंस मेकिंग रूल, इसमें मैंने लिखाया था I had I had gone, उसके बाद We had gone, you had gone, you had gone. उसके बाद ही और शी जो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है उसके साथ भी हैड गन लगेगा और दे हैड गन, ये थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर। इधर जो गन बोला मैंने ये सिंबॉलिक है, ध्यान रखना, ये वर्ब का पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म या थर्ड फॉर्म कह सकते हैं। सो, जो पास्ट परफेक्ट टेंस में क्या होता है, पहले सब्जेक्ट होता है, उसके बाद हैड बैठता है, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। सो इसमें राइट आंसर होगा option A had burn. So burn का पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म कौन सा है, बर्नट। सो इसका राइट आंसर का ऑप्शन ए हैड बर्नट। आशा करता हूँ आपका पूरा क्लियर हो गया जो पास्ट परफेक्ट टेंस में कैसे बैठता है ये सब। अगर उसमें भी कुछ भी कंफ्यूजन रहे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। Question number two, I have dash my work, my work. Option A do, option B does, option C will do, option D done. So ये कौन सा टेंस है? सो ये सेंटेंस पढ़ के हमें पता चला ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, ध्यान रखना, क्योंकि इसमें हैव दिया गया। सो मैंने अपना वर्क ख़त्म कर दिया। जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इसका मतलब क्या है, कोई भी एक वर्क ख़त्म हो जाए लेकिन उसका इम्पेक्ट रहे। जैसे आ, मैंने अभी खाना खाया थोड़ी देर पहले, लेकिन मेरा मतलब अभी भी पेट भरा हुआ है, ठीक है। जैसे मैंने मूवी देखा आज, सो इस मूवी का इम्पेक्ट अभी भी है कि मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। सो वही ये सब ध्यान रखना, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कैसे होता है, उसका जो रूल है, जैसे सब्जेक्ट के साथ हैव और हैज़ और वर्ब का थर्ड फॉर्म बैठता है, ध्यान रखना। सो इधर आई जो सब्जेक्ट है ये प्रोनाउन, इसको सब्जेक्ट कहेंगे हम लोग। सो इसके साथ हैव बैठा और वर्ब के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यानी डू का थर्ड फॉर्म क्या है, done. So I have done my work, ध्यान रखना। सो इसमें जो रूल है, I have gone, we have gone, you have gone, you have gone, उसके बाद ही और she has gone यानी थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हैज़ बैठता है, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म दे हैव गन। ध्यान रखना, सब्जेक्ट प्लस हैव और हैज़ ये according to the pronoun, so have और हैज़ बैठेगा, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। इधर जो गन बोला मैंने ये सिंबॉलिक वर्ब है, इसमें कोई भी वर्ब बैठेगा, जैसे डू इधर बैठा, do did done. Question number three, don't make N O S, she sleep. Option B will sleep, option C is sleeping, option D none. So कौन सा करेक्ट होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इज स्लीपिंग। ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, ध्यान रखना।
So don't make a noise, और सॉरी ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, ये अभी चल रहा है प्रेजेंट पे। आप, uh, आप लोग नॉइस मत कीजिए क्योंकि वो सो रही है, क्योंकि ये प्रेजेंट टेंस पे अभी चल रहा है, इसलिए ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। ध्यान रखना, कंटिन्यूअस मतलब कुछ चीज़ चलना। सो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का जो सेंटेंस मेकिंग फॉर्म कौन सा है, आई एम गोइंग, उसके बाद, uh, we are going, you are going, उसके बाद ही और she, she is going, they are going. So इसमें थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होने से उसके साथ इज बैठता है, आई के साथ एम और वर्ब के साथ आई एन जी। सो इसका जो रूल है subject plus am is are, so उसके बाद वर्ब के साथ आई एन जी लगेगा, उसके बाद प्लस ऑब्जेक्ट, ध्यान रखना। सो इसमें कौन सा करेक्ट है, option C is correct because she के साथ इज लगेगा क्योंकि she third person singular number है, उसके बाद वर्ब के साथ आई एन जी यानी स्लीप के साथ I N G, sleeping. Question number 4, will you go dash M O B. Option A to see, option B seen, option C to seeing, option D none. So कौन सा राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर है option A to see. So इसमें विल दिया गया, विल यू गो, ये मतलब, अ, प्रेज-, अ, सॉरी फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस है, ठीक है। आई उसका जो, अ, मतलब सेंटेंस मेकिंग फॉर्म है वो I shall go, we shall go, you will go, you will go, he और शी विल गो, उसके बाद they will go. So you will go ये, अ, फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस है। सो इसके साथ ये बैठेगा टू सी, ये प्रेजेंट फॉर्म में रहेगा, ध्यान रखना। Question number 5, they dash to Shimla last year. So last year है, सो ये कौन सा टेंस है? ये present, uh, sorry, uh, past indefinite tense या सिंपल पास्ट टेंस होगा। सो दे के साथ क्या बैठेगा? वर्ब का पास्ट फॉर्म, जैसे मैंने लिखाया था I went, we went, you went, he और शी वेंट, दे वेंट, मतलब सब्जेक्ट के साथ वर्ब का सेकेंड फॉर्म बैठता है, ध्यान रखना। जैसे subject plus verb second form यानी पास्ट फॉर्म। सो इधर क्या होगा? सो इसमें पाँचों ऑप्शन में, चारों ऑप्शन में कोई भी मतलब करेक्ट नहीं है। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी नान। इधर क्या होगा? दे वेंट होना चाहिए था, they went to Shimla last year. So आज के लिए इतना ही। सो आप लोगों को कुछ भी डाउट रहे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना या मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine one zero one four six seven six five three और ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी है। सो आप लोग मुझे कॉल भी कर सकते हैं। So thank you so much. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.